तो दोस्तों, कुछ सालों से इंडियन एयरफोर्स के लिए बॉम्बर एयरक्राफ्टों का चर्चा काफी अधिक हो रहा है। खास करके ये चर्चा तब और तूल पकड़ा जब अमेरिका के तरफ से भारत में इसी साल लगातार दो बार अपने बी वन बॉम्बरों को भेजा गया। दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि भारत शायद अन्य देशों के साथ बॉम्बर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर या लीज में लेने को लेकर चर्चा कर रहा है, तो वहीं पे कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि असल में भारत को ऐसे बॉम्बरों का आवश्यकता नहीं है। पर दोस्तों, इस तरीके से अन्य देशों से बॉम्बर एयरक्राफ्टों को खरीदने से बेटर ये है कि भारत अपने खुद के फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम के जैसे ही बॉम्बर एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम को शुरू करे। और अब ऐसे खबर खुल के आ रहा है जिससे कि भारत को शायद ऐसे एयरक्राफ्टों के लिए और अधिक इंतजार करना ना पड़े। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ऐसे स्टेप उठाया जा रहा है जिससे कि प्रॉपर बॉम्बर तो नहीं, लेकिन बॉम्बर एयरक्राफ्टों के जगह भरने के लिए इंडियन एयरफोर्स में आने वाले सालों के अंदर कुछ ना कुछ अवश्य होगा। और दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अगले साल के मध्य तक, मतलब साल 2024 के मध्य तक कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के तरफ से भारत जो अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल मतलब डीआरडीओ घातक प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है उसे लेके एक फुल डेवलपमेंट का अप्रूवल दे दे। अब दोस्तों, ये जो डीआरडीओ घातक है ये असल में एक stealth flying wing unmanned combat aerial vehicle का कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसे अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल के बदले एक अनमैन बॉम्बर कहा जाता है। और दोस्तों, अगर एटलीस्ट ऐसे ड्रोन को भारत तैयार कर लेता है तो प्रॉपर बॉम्बर तो नहीं, लेकिन काफी हद तक बॉम्बर एयरक्राफ्टों के जैसा रोल निभाने वाला एक हथियार भारत के पास होगा। पर दोस्तों, ये जो अप्रूवल है इसे लेके भी बताया जा रहा है कि अप्रूवल को लेके तभी आगे बढ़ाया जाएगा जब इसके टेस्टिंग के लिए जो टेस्ट विट एयरक्राफ्ट मतलब स्वेप्ट ड्रोन का डेवलपमेंट किया गया है उसके टेस्ट को सफल किया जाए। हालांकि अगर देखा जाए तो स्वेप्ट ड्रोनों का जो पहला टेस्ट था वो संपूर्ण सफल था और अब तक जितने भी डेवलपमेंट इसे लेके हुआ है वो सभी सफल रहा। इसीलिए अंदाजा लगाया जा रहा है कि अगले साल के मध्य तक अप्रूवल मिल जाएगा और टेस्ट में ज्यादा कुछ मुश्किलें नहीं आएगा। दोस्तों, पिछले साल कर्नाटक के चित्रदुर्ग से स्वेप्ट के कंप्लीट टेस्ट को अंजाम दिया गया था और दोस्तों ये टेस्ट स्वेप्ट ड्रोन का फर्स्ट फ्लाइट भी था जिसमें कि संपूर्ण ऑटोनोमस तरीके से ड्रोन टेक ऑफ किया, फिर एक वे पॉइंट नेविगेशन तक जाके वापस आया और फिर स्मूथली टच डाउन किया, जो कि दर्शाता है कि स्वेप्ट ड्रोन को लेकर भारत की तरफ से एक बहुत बड़ा सफलता हासिल किया गया है और यही सफलता आने वाले समय में घातक अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकलों के डेवलपमेंट का रास्ता होगा। अब दोस्तों, ऐसे अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल के डेवलपमेंट का काम असल में एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से किया जा रहा है, जो कि डीआरडीओ के बैंगलोर स्थित एक लैब है और इसी के ही द्वारा स्वेप्ट को भी बनाया गया है। यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत जिन अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल के प्रोजेक्ट के अंतर्गत आगे बढ़ रहा है उसमें एक ऐसा ड्रोन होगा जो रिकॉनेसेंस कैपेबिलिटी के साथ भी होगा और साथ ही साथ टैक्टिकल एक्शन को भी अंजाम दे सकेगा, जैसे कि बॉम्ब्स और मिसाइल को दागना। और इसमें एक ड्राई कावेरी इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा जो डीआरडीओ के गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से डेवलप किया गया और करीब करीब ये 46 किलोन्यूटन थ्रस्ट जनरेट कर सकता है और वो भी बिना आफ्टर बर्नर का। और हाल ही में ड्राई कावेरी इंजनों को लेके भी भारत को एक सफलता मिला है, जिससे कि ऐसे अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकलों के जो डेवलपमेंट का रास्ता है वो और आसान हो गया है। और रिपोर्ट में ये भी बताया जा रहा है कि साल तक ड्राई कावेरी इंजनों के इस्तेमाल को लेकर जो सर्टिफिकेशन है उसे भी जारी कर दिया जाएगा। और हाल ही में यह भी खबर आया था कि गोदरेज एरोस्पेस को ड्राई कावेरी इंजनों के कुछ प्रोटोटाइपों को निर्माण करने को लेकर अनुमति दिया गया है और गोदरेज जल्द ही इसे तैयार करके डिलीवर करेगा। अब दोस्तों, अगले साल अगर इसे लेके अप्रूवल मिल जाता है तो माना जा रहा है कि साल 2026-27 तक ये जो अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल है इसके रोल आउट को अंजाम दे दिया जाएगा और शायद साल दो तक इसके प्रोडक्शन भी शुरू हो जाए। पर दोस्तों, अभी तक इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ये जानकारी नहीं दिया गया है कि एग्जैक्टली कितनी संख्या में ऐसे ड्रोनों को इंडियन एयरफोर्स चाहता है। पर कुछ अनकंफर्म सोर्सेज के साथ कुछ मीडिया हाउसेस की तरफ से क्लेम किया जा रहा है कि कम से कम इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े के लिए ऐसे सौ के आसपास ड्रोनों को अवश्य खरीदेगा। जबकि वहीं पे नेवी को लेकर भी बताया जा रहा है कि नेवी भी इस प्रोजेक्ट में अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है और नेवी अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकलों के बेस पे एक deck base unmanned combat aerial vehicle चाहता है, जो कि नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इस्तेमाल हो सके। और कुछ दिन पहले खबर यह भी आया था कि नेवी फिलहाल डीआरडीओ के साथ इसे लेकर चर्चा भी कर रहा है और शायद ये केवल मात्र deck base combat aerial vehicle के रूप में ही ना रहे, बल्कि ये नेवी के जो twin engine deck base fighter एयरक्राफ्टों का प्रोग्राम है उसमें एक लॉयल विंगमैन के तहत भी इस्तेमाल हो। हालांकि दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो नेवी के द्वारा भी करीब करीब पचास से सौ के आसपास ऐसे ड्रोनों को परचेस किया जा सकता है और बड़े मात्रा में नेवी इसका इस्तेमाल करेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे सवाल ये है कि एक अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल क्या बॉम्बर एयरक्राफ्टों के रोल को निभा सकता है? वैसे अगर देखा जाए तो एक फाइटर एयरक्राफ्ट भी एक बॉम्बर एयरक्राफ्ट के रोल को नहीं निभा सकता, क्योंकि बॉम्बर एयरक्राफ्ट भारी मात्रा में पेलोड को लेके लंबे दूरी तक जाके बॉम्बिंग मिशन को अंजाम देने के लिए डिजाइन होता है। पर फिलहाल अगर भारत के रिक्वायरमेंट को देखा जाए तो कुछ कुछ जगह में दावा किया जा रहा है कि भारत को एक प्रॉपर बॉम्बर एयरक्राफ्ट का आवश्यकता तो नहीं है, लेकिन एक ऐसा एयरक्राफ्ट चाहिए जो दुश्मन के क्षेत्र के अंदर घुस के बॉम्बिंग के मिशन को अंजाम दे सके। अब ऐसे में अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल के रूप में अगर भारत को ऐसा ही सिमिलर एयरक्राफ्ट मिल जाता है तो ये प्रॉपर बॉम्बर एयरक्राफ्ट ना होने से तो बेहतर ही होगा, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके का रिपोर्ट आ रहा है उससे अंदाजा यही लग रहा है कि नियर फ्यूचर में तो भारत बॉम्बर एयरक्राफ्टों को हासिल करने नहीं जा रहा है और अगर भारत के बेड़े में कोई प्रॉपर बॉम्बर एयरक्राफ्ट आता है तो ये दशकों के इंतजार के बाद ही संभव हो पाएगा। वैसे तो दोस्तों घातक अनमैन एरियल व्हीकल का क्या स्पेसिफिकेशन होगा और किस तरीके से ये काम करेगा इसका तो कोई जानकारी नहीं है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि ये जो घातक अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल होगा ये करीब करीब पंद्रह टन के मैक्सिमम टेक ऑफ वेट वाला एक ऐसा एयरक्राफ्ट होगा जो तीस हजार फीट के ऊंचाई में जा सकेगा। और ये भी दावा किया जा रहा है कि कम से कम ये दो टन के पेलोड को कैरी कर सकेगा, जिसका सिंपल मतलब ये है कि ये किसी भी ड्रोन के मुकाबले में तो अधिक बॉम्ब को कैरी कर सकेगा, लेकिन फाइटर एयरक्राफ्टों के जैसे उतना बॉम्ब कैरी नहीं कर सकेगा। पर अनमैन होने के कारण एक तरीके से आप कह सकते हैं कि दुश्मन के क्षेत्र के अंदर घुस के बॉम्बिंग करने पर इस तरीके के एयरक्राफ्टों के वजह से कोई कैजुअलिटीज का संभावना नहीं होगा। मतलब काफी हद तक भारत के लिए एक स्टेल्थ बॉम्बर का रोल ये एयरक्राफ्ट निभा सकेगा। दोस्तों स्टेल्थ बॉम्बर को लेकर तो भारत की तरफ से लगातार कुछ ना कुछ सफलता हासिल किया जा रहा है और खाली स्टेल्थ एयरक्राफ्ट या स्टेल्थ बॉम्बर को लेकर नहीं बल्कि तेजस, एएमसीए जैसे लगभग सभी प्रोजेक्टों में लगातार कोई ना कोई सफलता मिल रहा है। लेकिन ऐसा भी एक एयरक्राफ्ट है जो आज से 20 साल पहले अपना पहला उड़ान भरा, लेकिन 20 साल के दरमियान इस एयरक्राफ्ट को लेकर भारत को ज़्यादा कुछ सफलता नहीं मिला। दोस्तों, मैं यहाँ पे H J T thirty six Sitara एयरक्राफ्टों का बात कर रहा हूँ, जो कि एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट के रूप में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ़ से इंडियन एयरफोर्स के लिए डेवलप किया गया था। अब दोस्तों, ये जो सितारा एयरक्राफ्ट या H J T thirty six aircraft है, ये फ़िलहाल इंडियन एयरफोर्स के लिए अति आवश्यक इसलिए है क्योंकि फ़िलहाल इंडियन एयरफोर्स में जो ट्रेनर एयरक्राफ्ट है वो काफ़ी पुराना भी हो चुका है और हाल ही में एक क्रैश के बाद इन एयरक्राफ्टों के इस्तेमाल या एयरक्राफ्टों के सेफ्टी को लेकर भी सवाल उठ रहा है। हालाँकि दोस्तों, इस तरीके के एयरक्राफ्टों के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए काफ़ी पहले से ही एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट शुरू हुआ था और आज से 20 साल पहले मतलब साल 2003 में H J T thirty six aircraft ने अपना पहला उड़ान भरा, लेकिन 20 साल गुजरने के बावजूद अब तक इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू नहीं हो सका। दोस्तों, साल 1999 में आईजेटी मतलब इंटरमीडिएट जेट ट्रेनर एयरक्राफ्टों को डेवलप करने को लेकर गवर्नमेंट की तरफ़ से अनुमति दिया गया और दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में करीब करीब 180 करोड़ रुपए के एक बजट भी दिया गया था। प्रोजेक्ट का मकसद था साल 2004 तक एयरक्राफ्ट को तैयार करना, लेकिन साल 2003 में पहले उड़ान भरने के सफलता के साथ ये प्रोजेक्ट 19 साल डिले हो गया। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि साल 2016 में फिर से एक बार प्रोजेक्ट को रीओपन किया गया और जो कुछ एयरक्राफ्टों में खामी था उसे फिर से सुधारा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2019 से एयरक्राफ्टों के कुछ मॉडिफिकेशन के ऊपर काम किया गया और साल 2020 के नवंबर महीने में एयरक्राफ्टों के मॉडिफिकेशन के बाद एयरक्राफ्टों के द्वारा सिक्स पिन टेस्ट को भी सफलतापूर्वक कंप्लीट किया गया, जो एक तरीके से दर्शाता है कि एयरक्राफ्टों में जो खामियाँ था उसे सुधार दिया गया है और एयरक्राफ्टों में जो ज़रूरी मॉडिफिकेशन था उसे कंप्लीट किया गया है। अब दोस्तों, साल 2020 के सफलतापूर्वक परीक्षण का भी तीन साल गुजर चुका है, लेकिन इस सफलता के बावजूद भी अब तक इन एयरक्राफ्टों को लेकर कोई सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट नहीं हुआ है, जिसके अंतर्गत ये कहा जा सके कि कब तक एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होगा। मतलब फास्ट फ़्लाइट का भी 20 साल और आखिरी टेस्ट का भी करीब करीब तीन साल गुजरने के बावजूद एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर अब तक गवर्नमेंट की तरफ़ से कोई इरादा नहीं बनाया गया है। पर अगर ज़रूरत को देखा जाए तो इस तरीके के एयरक्राफ्टों का काफ़ी अधिक ज़रूरत है, क्योंकि इंडियन एयरफोर्स में जो इंटरमीडिएट जेट ट्रेनर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो बेसिकली आईजेटी किरण के रूप में इस्तेमाल हो रहा है, वो एयरक्राफ्ट काफ़ी पुराना हो चुका है और इन एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट फ़िलहाल अति आवश्यक है।